नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल के ऊपर। दोस्तों आज की वीडियो में हम GTT order को लगाना सीखेंगे, वो भी धन एप्लीकेशन में। धन एप्लीकेशन ये एक बहुत बढ़िया एप्लीकेशन है जहां पे आप अकाउंट ओपन कर सकते हो फ्रीली, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। हर एप्लीकेशन पे GTT order अवेलेबल होती है। अब ये GTT order क्या है? गुड टिल ट्रिगर, यानी ये कि ऐसी ऑर्डर जो आपके लिए एक साल के लिए वैलिड रहती है। अगर आप रेगुलर कोई स्टॉक बाय करने के लिए जाते हो तो उसकी ऑर्डर की वैलिडिटी सिर्फ एक दिन की होती है, लेकिन GTT order की वैलिडिटी जो है वो एक साल की होती है। यानी मान लो कि आप कोई स्टॉक बाय करना चाहते हैं, फॉर एग्जाम्पल टाटा का कोई स्टॉक आपको बाय करना है, लेकिन करंट मार्केट से 20% नीचे आने के बाद आपको बाय करना है। तो ऐसा तो होता नहीं है कि हर रोज़ कोई स्टॉक 20% नीचे गिरेगा, कभी-कभी हो जाता है, कोई अल्टीमेट कंडीशन होगी तो, लेकिन 20% स्टॉक दिन में नहीं गिर सकता अगर नॉर्मल सब कुछ चल रहा है तो। तो ये अगर आप ऑर्डर लगाते हो, मान लो कि एक हज़ार रुपये का स्टॉक है, 20% नीचे यानी कि आठ सौ रुपये पे आपको ऑर्डर लगानी है, तो एक दिन में तो 800 नहीं आएगा। अगर आ भी गया तो आपकी किस्मत अच्छी है, लेकिन 20% नीचे एक दिन नहीं आता, तो ये ऑर्डर जो है वो आपकी जैसे ही मार्केट बंद हो जाता है 3:30 बजे ऑर्डर कैंसिल हो जाती है। तो ये तो प्रॉब्लम है। उसके बाद बहुत सारे लो स्टॉक का क्या होता है कि ऑर्डर आप लगा रहे हो लेकिन upper circuit limit lower circuit limit का भी प्रॉब्लम होता है। इंट्राडे के लिए होता है, फ्यूचर्स के लिए होता है, लेकिन मैं मान लो कि आपका अपर और लोअर सर्किट के लिए कोई प्रॉब्लम है तो वहाँ पे भी आप नहीं लगा सकते ऑर्डर, क्योंकि उस रेंज में आपको ऑर्डर लगानी होती है। तो यहाँ पे आपको GTT order मदद कर सकती है। अभी कैसे मदद करेगी, उसके लिए हमको जाना पड़ेगा वॉच लिस्ट में और किसी स्टॉक के ऊपर GTT order लगानी पड़ेगी। अब ये ऑर्डर आप बाय करते वक्त भी लगा सकते हो, सेल करते वक्त भी लगा सकते हो। सेल करते वक्त आपको शर्त एक ही है कि आपके पोर्टफोलियो में यानी कि होल्डिंग्स में वो शेयर होना चाहिए। अगर वो शेयर आपके पास नहीं है तो उसके ऊपर आप सेल ऑर्डर नहीं लगा सकते, क्योंकि मोस्टली ये डिलीवरी में ही ऑर्डर लगाई जाती है। अब जैसे मुझे स्टॉक बाय करना है टाटा स्टील का, अब आप देखोगे कि यहाँ पे कुछ जीटीटी लिखा हुआ नहीं आ रहा है। धन में जीटीटी नहीं लिखा हुआ आता, धन में आता है फॉरएवर लिखा हुआ। तो Forever Order का मतलब ही है GTT order. तो उसके ऊपर अब अगर हम क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे सिंगल ऑर्डर भी लगा सकते हो और ओसीओ ऑर्डर भी लगा सकते हो। ओसीओ के ऊपर क्लिक करोगे तो क्या-क्या आपको मिलेगा, एक साल की एक्सपायरी मिलेगी, टारगेट आप लगा सकते हो लिमिट प्राइस के साथ, क्वांटिटी के साथ, स्टॉप लॉस भी लगा सकते हो और सेट फॉरएवर कर सकते हो। तो आप ओसीओ मतलब वन कैंसिल दी अदर, आपको टारगेट भी लगाना मिल जाएगा और स्टॉप लॉस भी लगाने के लिए मिल जाएगा। लेकिन पहले हम सिंगल ऑर्डर के बारे में देखते हैं। ये देखो, आपने सिंगल ऑर्डर बाय के ऊपर क्लिक कर दिया है, बाय करना चाहते हैं। अब प्रोडक्ट आप सिलेक्ट करोगे तो डिलीवरी का प्रोडक्ट यहाँ पे सिलेक्ट हो जाता है, एमटीएफ का प्रोडक्ट सिलेक्ट हो जाता है। एमटीएफ मतलब मार्जिन ट्रेडिंग फैसिलिटी होती है, जिसके बारे में अलग से वीडियो में जरूर बनाऊंगा। फिलहाल तो जीटीटी के बारे में देखते हैं। डिलीवरी मतलब आप इसे होल्डिंग में लेना चाहते हैं तो ही आप ये ऑर्डर लगा लो। अब यहाँ पे आपको एक ट्रिगर प्राइस एंटर करनी पड़ेगी और एक्चुअल लिमिट प्राइस आपको एंटर करनी पड़ेगी। अब यहाँ पे क्या लिखा है वो भी थोड़ा सा पढ़ लेते हैं।
Execution for forever forever order depends on liquidity of stock on stock exchange and hence cannot be guaranteed. ये बताया जा रहा है कि एक साल में इसकी लिक्विडिटी जितनी होगी उस हिसाब से ये ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा। ये गारंटी नहीं दे रहे, लेकिन मेरी मानो आप, आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता है अगर प्राइस रेंज उस पर्टिकुलर रेंज में आ जाती है, अगर प्राइस उस रेंज में आ जाती है। मान लो मुझे ये स्टॉक बाय करना है, नीचे मैं यहाँ पे प्राइस डाल दूंगा, आप एडिट कर सकते हो इस तरीके से। ट्रिगर प्राइस, मुझे ये स्टॉक बाय करना है एक सौ पैंतालीस रुपये में, तो ट्रिगर आ गया 145 और एग्जैक्टली लिमिट प्राइस मुझे डालनी है, तो लिमिट मैं यहाँ पे डाल दूंगा, कितना डाल दूंगा, 144। तो मुझे अब क्या होगा, जैसे ही स्टॉक की प्राइस एक सौ पैंतालीस रुपये आ जाएगी, मेरा ऑर्डर एक्सचेंज को चला जाएगा। एक्सचेंज क्या करेगा, देखेगा कि इसने लिमिट ऑर्डर लगाई है या मार्केट ऑर्डर लगाई है। तो मेरा तो ऑर्डर 144 का लिमिट ऑर्डर है, तो लिमिट ऑर्डर पे एक्सचेंज वेट करेगा, जैसे ही प्राइस 144 आ जाएगी मेरा स्टॉक बाय हो जाएगा। लेकिन ये कब तक होना चाहिए, एक साल के भीतर भीतर होना चाहिए। अगर एक साल के भीतर नहीं होता है, एक साल से ज़्यादा हो जाता है, तो ऑर्डर अपने आप ही कैंसिल हो जाती है। अब आपको मार्केट लगाना है, मतलब जितनी ट्रिगर प्राइस है उतने ही पे भी बाय करना है, तो आप यहाँ पे मार्केट सेलेक्ट कर सकते हो। अब यहाँ पे क्या होगा कि अगर प्राइस 145 पे आ गई, यानी कि 11% नीचे प्राइस आ गई, और 145 आने के बाद एक्सचेंज में तुरंत ऑर्डर आपका एग्जीक्यूट हो जाएगा। आपको वेट करने की ज़रूरत नहीं है, एक्सचेंज वेट नहीं करेगा कि इसका प्राइस आने दो फिर मैं ऑर्डर एग्जीक्यूट करूँगा। तुरंत मार्केट पे जो प्राइस होगा उसके ऊपर बाय हो जाएगा। उसकी भी वैलिडिटी एक साल की है। अब यहाँ पे आप क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हो, जैसे मुझे 10 क्वांटिटी बाय करनी है तो मैंने 10 कर दिया और सेट फॉरएवर कर दिया। अब ये देख लो आप, अभी तो पैसे यहाँ पे मेरे नहीं लगे हैं, शॉर्टफॉल दिखा रहा है, पैसे मैंने ऐड नहीं किया है, लेकिन ऑर्डर प्लेस हो गया है, हमारा ऑर्डर प्लेस हो गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, एग्जीक्यूट कर दो, व्यू कर दो, डिलीट कर दो, सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। तो व्यू करने के बाद आप सारी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हो। तो कुछ अगर एडिट करना है तो आप एडिट भी कर सकते हो, जैसे प्राइस और क्वांटिटी। तो ये सारी चीज़ें हो गई। हमारा ऑर्डर जो है वो अभी यहाँ पे आ गया है। फॉरएवर में जाओगे तो सर्च कर सकते हो कौन सी कंपनी का Forever Order आपको लगाना है। तो आप यहाँ पे देख रहे हो Forever Order में हमारा जो ऑर्डर है वो पेंडिंग है। अभी पैसे शॉर्टफॉल आ रहा है लेकिन ट्रिगर पेंडिंग है। जैसे ही ट्रिगर पेंडिंग होगा उसके बाद ये ऑर्डर रिजेक्ट हो जाएगी, या अभी डिलीट करना चाहते हो तो ये आप डिलीट कर सकते हो। ये देखो डिलीट हो गई। अब यहाँ से फॉरएवर में भी जाके आप जो ऑर्डर है वो लगा सकते हो। जैसे कोई स्टॉक आपको ढूंढना है, जैसे मुझे यहाँ पे स्टॉक ढूंढना है कोटक बैंक का, तो मैं यहाँ पे कोटक बैंक सेलेक्ट करूँगा और उसके ऊपर ऑर्डर लगा दूंगा। तो ये बाय साइड का हो गया। अगर मुझे ओसीओ ऑर्डर लगाना है तो आप यहाँ पे देख सकते हो ओसीओ ऑर्डर में क्या होगा कि टारगेट और, अ, जो स्टॉप लॉस है मैं यहाँ पे लगा दूंगा, लेकिन उसके पास आपके लिए स्टॉक होना चाहिए ऑलरेडी, क्योंकि अगर मैं ये सारी चीज़ें लगा भी दूँ, मान लो कि मुझे अभी ये 1900 पे बेचना है, टारगेट मुझे लगाना है 1900 का, तो अभी तो आया नहीं है 1900, तो टारगेट लगा रहे हैं ना हम, तो मेरा लिमिट प्राइस रहेगा 1910 का। तो अब यहाँ पे क्या दिखा रहा है, टारगेट जो है वो बिलो एलटीपी यहाँ पे आना चाहिए, इसकी वजह से रेड दिखाई दे रहा है, क्योंकि अभी हमारे पास स्टॉक है ही नहीं, इसकी वजह से ये सारी चीज़ें रेड दिखाई दे रही है। तो वो शॉर्ट पोजीशन के लिए ये सारी चीज़ें बना रहा है, क्योंकि ये देखो 1900 और ये अबव के बारे में बता रहा है। तो ये ऑर्डर आपकी लगेगी नहीं, क्योंकि मेरे पास ये स्टॉक अवेलेबल ही नहीं है। तो अगर आपके पास स्टॉक होगा तो आप ये सेल के ऑर्डर लगा सकते हो। तो हम सेल का ऑर्डर यहाँ पे लगा के देखते हैं। सेट फॉर एवर नहीं जाएंगे हम, यहाँ पे नहीं जाएंगे, पीछे जाएंगे। और मान लो यहाँ पे मुझे कोटक बैंक करना है, तो मैं यहाँ पे कोटक बैंक सेलेक्ट करूँगा। कोटक बैंक में सेल के ऊपर मुझे Forever order अगर लगानी है तो इन्वेस्टमेंट के ऊपर जाऊँगा और यहाँ पे आपको मिलता है क्या कोई ऑर्डर, यहाँ पे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हो ऑर्डर डिटेल, तो यहाँ पे तो पूरी चीज़ें नहीं दिखाई दे रही है, मतलब ये जीटीटी का यहाँ पे आपको कोई भी ऑप्शंस नहीं दिखाई दे रहा है। तो क्या करेंगे, ये इंस्टेंट सेल हो जाएगा। तो ये सेल नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास जो है वो स्टॉक अवेलेबल नहीं है। तो फॉरएवर में अगर हम जाएंगे तो सिर्फ बाइंग का ऑर्डर लगा सकते हो, सेल का कोई ऑप्शन आपको शुरुआत में नहीं मिलता। लेकिन अगर आपके पास कोई स्टॉक अवेलेबल है तो उसके ऊपर आप सेल के लिए भी GTT order लगा सकते हो। लेकिन फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो सिर्फ बाइंग के लिए लगानी पड़ेगी, वहाँ पे आप स्टॉप लॉस और टारगेट नहीं लगा सकते अगर आपके पास ऑलरेडी स्टॉक नहीं है तो। तो वो सेल के ऊपर ही आपको सारी चीज़ें करनी पड़ेगी। लेकिन अगर आपके पोर्टफोलियो में स्टॉक्स है, जैसे कि मेरे पोर्टफोलियो में अभी ये स्टॉक नहीं है, वो म्यूचुअल फंड है तो वो स्टॉक नहीं है। अगर स्टॉक होता तो उसके ऊपर मैं GTT order आपको लगा के दिखाई देता। लेकिन अगर आपको बाय करना है और GTT order के साथ बाय करना है तो वो आपको Forever order लगाने के लिए मिल जाती है। तो ये है पूरा छोटा सा डिटेल। जैसे ही कोई स्टॉक में बाय करता हूं तो उसके ऊपर सेल ऑर्डर का भी वीडियो बहुत जल्द बनाऊंगा, ये मैं आपको प्रॉमिस करता हूं। तब तक के लिए इस वीडियो को एंजॉय कीजिए, पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। धन्यवाद।